प्रदेश अध्यक्ष जी ने एक बैठक की मुख्यमंत्री जी के आवास पे, जिसमें कुशवाहा समाज के कुछ लोगों को बुलाया गया। मेरा सीधा कहना है कि संकोच दिमाग से संगठन नहीं चलता। अगर उनको कोई व्यक्तिगत प्रॉब्लम है मेरे जैसे लोगों से तो उनको रखनी चाहिए। जो उन्होंने जीवित रखा है वशिष्ठ नारायण सिंह जी जैसे लोगों ने, उनके साथ हम लोगों ने राजनीति की शुरुआत की। इनको उनसे सीखना चाहिए कि संगठन को कैसे मजबूत किया जाता है सभी को साथ लेके। मुझे लगता है कहीं ना कहीं कुछ लोग जिनको अपने लिए अपने लाभ की चिंता है, अपना फायदा हो जाए।
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने तमाम विपक्षी नेताओं को पटना में एकजुट किया। लगातार भारतीय जनता पार्टी और एनडीए के खिलाफ एक नए अलायंस पीडीए को बनाने की चर्चा हो रही है, लेकिन जेडीयू के अंदर क्या सब कुछ ठीक है? क्या संगठन के स्तर पर ठीक तरीके से काम हो रहा है? ये सवाल पार्टी के ही एमएलसी, मतलब नीतीश कुमार की पार्टी के एमएलसी रामेश्वर महतो ने उठाया है। हमारे साथ बात करने के लिए खुद रामेश्वर जी हैं। रामेश्वर जी, नीतीश कुमार ने विपक्षी एकजुटता की बड़ी बैठक बुलाई, आप लोगों को उम्मीदें भी हैं, कहां गड़बड़ हो रही है?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी ने बिहार के धरती पे इतिहास रचने का काम किया। बिहार में मेरे को लगता है कि 18 पार्टियों के और तकरीबन 5 राज्यों के मुख्यमंत्री जी आए और बहुत बिहार के लिए सम्मान की बात है। और माननीय नेता नीतीश कुमार जैसे लीडर बिहार के बाद बाहर भी देश में भी नहीं है। तो मेरा ऐसा मानना है, मैं ऐसा सोचता हूं कि माननीय मुख्यमंत्री जी जो कर रहे हैं वो बहुत अच्छा है देश के लिए और बिहार के लिए। और जो विपक्षी एकता की बात हो रही है उसमें जो एक बैठक करना, इस तरह का एक ऑर्गेनाइज, एक सबको एक टेबल पे बैठा देना ही बहुत बड़ी सफलता है, मैं ऐसा मानता हूं।
गड़बड़ कहाँ हो रही है पार्टी के अंदर, क्या स्थिति है?
मेरा ऐसा मानना है कि जब नेता नीतीश कुमार जी बिहार से निकल के देश के नेतृत्व की तरफ बढ़ रहे हैं, देश को एक बड़े लीडर के तौर पे देश देख रहा है उनको, तो जो हमारे प्रदेश में है, जैसे भी हम देखेंगे कि आप हमको दो तीन दिन से पता चल रहा है कि माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी ने एक बैठक की मुख्यमंत्री जी के आवास पे, जिसमें कुशवाहा समाज के कुछ लोगों को बुलाया गया, जिसमें मुझे नजरअंदाज किया गया। तो मेरा ऐसा मानना है कि जब नेता हमारे देश को नेतृत्व करने को निकल रहे हो तो प्रदेश में एक मजबूत संगठन की जरूरत है जो पूरे देश में जाके और हमारे नेता के किए हुए कामों को लोगों के बीच में रखे। इस बीच में एक संकुचित माइंड से, एक संकोच दिमाग से संगठन चलाना ठीक नहीं है। प्रदेश में चाहिए प्रदेश अध्यक्ष जी को कि सभी को साथ लेके और मजबूती के साथ नेता को देश से बाहर जाने के लिए, प्रचार प्रसार के लिए सबको एक साथ लेके चलना चाहिए।
आप ये कह रहे हैं कि प्रदेश अध्यक्ष जो हैं आपके पार्टी के, वो सबको साथ लेके नहीं चल रहे हैं, ये सीधा आरोप लगा रहे हैं आप। आपका बयान का मतलब तो यही हुआ।
मेरा सीधा कहना है कि संकोच दिमाग से संगठन नहीं चलता।
अगर उनको कोई व्यक्तिगत प्रॉब्लम है मेरे जैसे लोगों से तो उनको रखनी चाहिए, लेकिन जब संगठन का काम हो, मैंने बिहार के साथ साथ दिल्ली में, उत्तर प्रदेश में पार्टी के लिए काम किया है और पार्टी के लगभग सभी लोग जानते हैं और हमारे नेता नीतीश कुमार जी, उन्हीं में आस्था है। अगर कोई हमारे पार्टी में आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी आए और प्रदेश माननीय मुख्यमंत्री जी ने उनको बुलाया तो मेरा कर्तव्य था उनके साथ काम करने का, सो मैंने किया और चले गए तो मैं जहां हूं अपने पार्टी के साथ, अपने नेता के साथ मैं हूं। ये आरोप लगाना क्योंकि उनके साथ गए और काम किए इसलिए मुझे साइड किया जा रहा है, ये गलत है, मेरा ऐसा मानना है।
प्रदेश अध्यक्ष की कुर्सी पर उमेश सिंह कुशवाहा हैं और उनके रहते क्या नीतीश कुमार जो का जो मिशन है, आपको लगता है वो सफल हो पाएगा विपक्षी एकजुटता वाला?
प्रदेश अध्यक्ष जी को चाहिए कि पूर्व के प्रदेश अध्यक्ष हमारे माननीय राज्यसभा सांसद और, और पूर्व के प्रदेश अध्यक्ष श्री वशिष्ठ नारायण सिंह जी, उनके संगठन में मैंने काम किया। पहली बार उन्होंने मुझे अपने संगठन में संगठन सचिव बनाया था 2014-15 में। दरभंगा मधुबनी में हम प्रभारी के तौर पे भी रहे और उन्होंने देखा हमने कि 18 साल से लेकर 80 साल तक के लोगों को साथ लेकर उन्होंने संगठन को चलाने का काम किया। हमने राजनीति में हमने देखा कि समाजवाद जो उन्होंने जीवित रखा है वशिष्ठ नारायण सिंह जी जैसे लोगों ने, उनके साथ हम लोगों ने राजनीति की शुरुआत की। इनको उनसे सीखना चाहिए कि संगठन को कैसे मजबूत किया जाता है सभी को साथ लेके। मेरा बस यही कहना है।
क्या परेशानी है उमेश सिंह कुशवाहा जी?
उनको मेरे से क्या परेशानी मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे ये परेशानी जरूर है कि इस तरह से करेंगे तो हमारे जो नेता का मिशन है देश के लिए वो कहीं ना कहीं कमजोर होगा।
यानी पार्टी के अंदर ही सब कुछ ठीक नहीं है?
पार्टी के अंदर सब कुछ ठीक है, एक दो लोगों को छोड़ के जो साजिश में लगे रहते हैं, ऐसे एक दो लोगों को छोड़ के हमारी पार्टी बहुत मजबूत है, नेता हमारे बहुत मजबूत है, कहीं कोई दिक्कत नहीं।
कौन साजिश कर रहा है?
मुझे लगता है कहीं ना कहीं कुछ लोग जिनको अपने लिए अपने लाभ की चिंता है, अपना फायदा हो जाए, ऐसे लोग साजिश कर रहे हैं।
नाम बताने में आपको संकोच है?
फिर कभी आगे फिर बात होगी इस पर।
चलिए, तो एक तरफ विपक्षी एकजुटता को लेकर नीतीश कुमार की पहल और दूसरी तरफ जेडीयू के अंदर से ही आवाज उठने लगी है कि संगठन में जो समानता मिलनी चाहिए वो चीजें नहीं हो रही और नीतीश कुमार का मिशन इससे कहीं न कहीं प्रभावित हो सकता है। सहयोगी कैमरा पर्सन आनंद के साथ शशिभूषण, आज तक, पटना।